हेलो जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Adhyayan Mantra के यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम ROHIT VAIDWAN, आप हैशटैग बच्चा पार्टी, कुल मिलाकर Adhyayan Mantra। देखना मेरी आवाज़ वगैरह सब बढ़िया से आ रही है कि आपको? शुरुआत करेंगे फिर आज की क्लास के साथ। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अरे भैया यार हमारे यहाँ पता नहीं कुछ हो रहा है, सुबह घर से शुरू करता हूँ ना तो पता नहीं कल भी गड़बड़ हो गई थी, फिर फटाफट भाग के ऑफिस आना पड़ा, तो उसमें आने जाने में टाइम लग गया। ठीक है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देखो मेरी आवाज़ वगैरह क्लियर है क्या सब? करें शुरू आज की क्लास? आ जाओ। देखना जरा कौन दिख रहा है छोटू। यार गर्म पानी पिला मेरे को, यहाँ दर्द हो रहा है बहुत ज्यादा। पिकाचू, हाँ आ जाओ, चलो रेडी। हम्म बस क्लियर है। चलो तो यहाँ से शुरू करेंगे भाई। देखो ये है तुम्हारी नॉर्मल जिंदगी, है ना। नॉर्मल जिंदगी कहते हैं कि जैसे तुम अब व्हाट्सएप इस पे देखोगे, क्या बोलते हैं आपका, यूट्यूब पर, तो यूट्यूब पर आपको कुछ देखने को मिलेगा। जब हम FLN पढ़ते हैं तो FLN देख के पिकाचो जरा परेशान है, कहने लगा यार बड़ी दिक्कत चल रही है मेरी लाइफ में, कोई कैसे पढ़ा रहा, कोई कैसे पढ़ा रहा। फिर एकदम से पिकाचो एक दिन यूट्यूब नहीं सर्च कर रहा होता, क्या कर रहा था, गूगल सर्च कर रहा होता है। तो जैसे ही वो गूगल सर्च कर रहा होता है उसे FLN का एक पीडीएफ दिखाई देता है। FLN का वो पीडीएफ जो यूट्यूब पर सबसे ज्यादा कॉपी हुआ, सबसे ज्यादा पढ़ाया गया और सबसे ज्यादा फैलाया गया, है ना। ई नोट्स बेटा बाद में तो पहले यहाँ जाओ, ठीक। उसके बाद चले चलते रहे तो पिकाचू की बड़ी परेशानी क्यों, कैसे मिले, कैसे करे, क्या पढ़े। तो उसने कहा ठीक है भैया। अब उसने जब बोला तो उसने इस चीज को रखा थोड़ा सा आगे और उसने देखा तो उसे एक पीपीटी दिखाई दी, और जो पीपीटी है वो कुछ इस प्रकार की थी जो मैं आपके सामने दिखा देता हूँ। वो कुछ ऐसे थी, एनसीईआरटी की एक पीपीटी थी जो आपको दिखाई देगी, मतलब आ, यहाँ पर ये आपको गूगल करोगे तो वहां मिल जाएगी बड़े आराम से। कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगी, ऐसे ऐसे ऐसे। लेकिन जब आप इसे समझोगे तो थोड़ा सा आपको मदद देगी, बट ज़्यादा मदद नहीं देगी। क्यों? क्योंकि इसमें जो चीज़ें हैं वो आपके सामने बड़ी थोड़ी सी समझने वाली आएगी, और वो थोड़ी समझने क्या होगी वो हम समझेंगे यहाँ। फिर अचानक से तुम्हारी मुलाकात होती है मुझसे, और तुम मुझसे मिलने के बाद है अब देखेंगे असली वाला क्या होता है। तो आ जाओ जरा हंसते मुस्कुराते, है ना। तो तुम आ गए हंसते मुस्कुराते और हम पहुंच गए किसके पास, एफ एन जी। सर नाइन साफी है, पोर्टल के लिए टाइम नहीं है और यूट्यूब पर टाइम ही टाइम। कौन सा है ये? अंजना राय। भाई इसको एडमिशन इसका मतलब पोर्टल पे पढ़ भी रही है अंजना?
हाँ भाई सुबह सुबह मेरे यार है भगवान जी का नाम अंजना, अंजनी पुत्र होता है। पोर्टल खोलना भाई जरा इस बालके को, पोर्टल ही दिखाओ एक बार इसको। है कौन से कोर्स है देखना जरा एक बार, अंजना रे ढूंढना एक बार इसको, बच्चे को मिल जाएगी। अंजना रे ढूंढ दो। रुक जाओ भाई, इस बच्चे के साथ ना इंसाफी कर दे। अरे पहले तो है ना मकर संक्रांति की भाई ढेर सारी शुभकामनाएं आप सभी को। हमारे यहाँ तो भंडारा चल रहा, खिचड़ी बटरी, आ जाओ खिचड़ी पी लेंगे। पोर्टल वाले कितने लोग हैं बताना बेटा जरा, क्या चल रहा है तुम्हारे साथ, ना इंसाफी बताओ इस बाल को। सुबह सुबह कुछ नहीं, हम गुस्सा नहीं, कुछ हम बताएंगे। इस बच्चे को बताओ जरा कितनी क्लास लेते हो पूरा दिन तुम, हैं? हे भगवान, चलो डन, आ जाना आ जाना आ जाना, करें शुरू। चलो तो यहां से है मेरे बच्चे, यहां से करते हैं शुरुआत। और शुरुआत अब नहीं आएंगे, अब भाग जाएंगे। ये मेरे को लग रहा कहीं और गए, हमारे हैं नहीं, हमारे होते थे कहते ही नहीं है। डेली तीन तीन चार, भाई बता दो जरा इसे, भाई मेरे को समझ नहीं आ रहा इसे कितनी क्लास चाहिए ना। क्लास मिल रही है ना, और कितनी ज्यादा क्लास मिल रही है, छह छह क्लास है हमारे पोर्टल पर एक दिन में। कितने क्लासेस? सिक्स क्लासेज है बेटा, छह क्लास। अरे तो तुम सोचो कि हम तुम्हें छह क्लास के बाद भी हमारी हिम्मत है कि हम यूट्यूब पर भी आके पढ़ाते हैं, है ना। इतनी पढ़ी है बेटा कि तुम पढ़ता पागल हो जाओ। ये जरूर कोई ऐसा है जो या तो क्लास नहीं ले रहा है कहीं और से आए, ये दूसरे ग्रह का प्राणी है कोई। चलो आ जाओ अब जरा आते हैं। हुई ये कहानी कि इसके बाद शुरू होगी बेटा आज की कहानी असली, और इस कहानी की शुरुआत होती है FLN। अब जरा चाहे आप मेरे पोर्टल के बच्चों चाहे कहीं के भी, अब जरा इस चीज को थोड़ा प्यार से और अच्छे से समझना कि कहानी कैसे शुरू होगी और कहानी किस तरीके से बढ़ेगी। तो ये जो बेसिक चीज है ये तो आप देखते रहेंगे, तो मैं यहाँ बेसिक नहीं पढ़ाऊंगा, मैं आपको लेके चलूँ उस रूप में, उस जगह पर जहां पर आपको असली ज्ञान मिलेगा किसका, FLN का। तो FLN की इस रेलगाड़ी में जब बैठेंगे तो मैसेज हमारी तरफ से बंद है और कहानी की शुरुआत होती है किसके साथ, फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी। तो आ जाओ जरा बस पढ़ने में। अब सारे लोग प्लीज ये दरखास्त है, जब मैं समझा दूं उसके बाद मैं दो मिनट आप लोगों को दूंगा, फिर उसके बाद है ना दो मिनट में दूंगा, उसके बाद आप आराम से सवाल पूछना, पहले समझिएगा। रेडी भाई? रेडी? हाँ या ना एक बार बता दो। रेडी? करे शुरू? चलो जय हिंद का नाम ले दो भाई, मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएं आपको। ये रहा, अब आपके सामने जब आता है तो इसे कैसे समझा जाएगा जरा देखिएगा जी। चलो बेटा मोनिका छेड़ दे, बता, अब बताने की जरूरत नहीं, बहुत क्लास है बेटा, आ जाओ बहुत। चलो यहाँ ध्यान दो, देखो अब हुआ ये कि सबसे पहले जो वर्ड आया फाउंडेशन, तो यहाँ मैं कलर चेंज कर लेता हूं, तुम्हें दिक्कत होगी। तो सबसे पहले फाउंडेशन वर्ड आया है ना, F O U N D A T I N. तो बहुत सारे लोगों ने इसे फंडामेंटल बोला, नहीं, फाउंडेशन होता है किसी भी चीज का मूलभूत तत्व, या फिर इसको हम अगर बोलें तो ये होता है कोई चीज का बिल्कुल बेसिक। बेसिक का मतलब होता है किसी चीज की स्टार्टिंग, किसी चीज की स्टार्टिंग को हिंदी में बोल दिया जाता है उस चीज की शुरुआत।
जब कोई शुरुआत होती है तो वो सबसे क्या होती है, जरूरी। उसी जरूरी शुरुआत को देखते हुए गवर्नमेंट ने कहा कि भैया देखो फाउंडेशनल एक चीज है, दूसरी तरफ आप बच्चे को literacy, L E N L I sorry L I T E R A C Y, literacy. Literacy का मतलब है आप उसे बनाइएगा साक्षर, और जो साक्षर है वो साक्षरता के आधार पर। और एक आया numeracy, N U M E R A C Y, लिखा है ना यहाँ पे, है ना, N U M E R A C Y. Numeracy का मतलब वो अंक ज्ञान। लेकिन इस चीज को समझाने के लिए भी जब बातें चली गई तो इन्होंने कहा कि इसकी जरूरत क्या है, क्योंकि बहुत समय पहले की बात हुआ करती थी, बहुत समय पहले की बात हुआ करती थी, एक चीज आई थी हमारे पास जिसका नाम था एस एस ए, है ना, साक्षरता अभियान वाला ही। तो उसमें क्या हुआ, सर्व साक्षर अभियान भी आया था जिसमें आपने सब बड़े सब आगे लेके चले, तो इस तरीके से। तो इसी चीज में थोड़ा सा क्या हुआ कि आपके सामने दो तीन कंफ्यूजन है, पहले उसे क्लियर करना, उसके बाद आगे बढ़ना। मैं थोड़ा सा स्लो होने वाला हूं, थोड़ा सा स्लो इसलिए क्योंकि आपको समझ में आए, तो जरा समझो। हुआ कहानी में ये कि आप पहले दो शब्द समझ लो बड़े प्यार से। <clears throat> फाउंडेशनल, तो ये वर्ड बेटा मूलभूत है, ये एक तरफ कॉमन है, और उस फाउंडेशनल को हमने दो हिस्सों में बांटा। एक तरफ हमने बांटा क्या है, लिटरेसी में, लिटरेसी जिसे आपने क्या बोला, साक्षरता, और जो दूसरी तरफ है उसको आपने बोला न्यूमरेसी, जिसे आपने जान लिया अंक ज्ञान। क्या बोला भाई, अंक ज्ञान। अब देखो अंक ज्ञान के साथ क्या हुआ कि इन्होंने कहा कि आप बच्चे को ना बेसिक्स क्लियर करो। अब ये वाली बात क्या होगी, बेसिक्स कैसे क्लियर करे जाए, मैसेज हाइड कर दो आप। बेसिक्स कैसे क्लियर किए जाए, तो यहां से नहीं है, तो यहां से एक वर्ड निकल के आया एल। एल से याद रखना क्या क्या है, लैंग्वेज। एल से क्या याद रखोगे, लैंग्वेज। तो इसका मतलब इसमें बोला गया भाषा। अब देखो तुम्हारे हिसाब से तो भाषा क्या हो जाती है चार, लेकिन वो भाषा नहीं होती, उसे स्टार लगा लीजिएगा, वो लैंग्वेज स्किल होती है। क्या होते हैं मेरे बच्चे, लैंग्वेज स्किल। तो जब लैंग्वेज स्किल्स होती हैं तो इसका मतलब वो होती हैं चार, एल एस आर डब्ल्यू। लेकिन तुमने नोटिस किया होगा जब हम स्कूल में जाते हैं तो हमें बोलना पढ़ना तो चलो घर में ही सिखा दिया जाता है कि ये एन है, ये क्या है यहाँ, लेकिन हम ना स्कूल में जब जाते हैं तो पहली बार हमारी मुलाकात होती है दो शब्दों से, एक है आर और एक है डब्ल्यू। आर का मतलब क्या है, रीड। आर का मतलब क्या है, रीड, और डब्ल्यू का मतलब क्या है, राइट। तो यहां पर आपके सामने एक बात याद रखना, इसका मतलब यहां पर एक तो क्या है पढ़ना और एक क्या हो जाएगा लिखना। तो ये दोनों की दोनों चीज। तो अगर तुमसे कोई पूछे कि लिटरेसी में क्या आता है, तो लिटरेसी में मेरे बच्चे याद रखना आएगा आपके सामने लैंग्वेज का पार्ट, और यहां पर जब आएगा तो एक क्या कहलाएगा रीड और एक क्या कहलाएगा राइट। अब इसी दौरान आपकी मुलाकात होती है एक दूसरी चीज से, और जो दूसरी चीज आती हो एन, एन से आ जाता है नंबर।
अब जो नंबर आ जाते हैं उसको नॉर्मली आप कह सकते हैं कि भैया यहाँ से हमें शुरू कराना है मैथ, लेकिन जो मैथ कराना है वो फाउंडेशनल जो वर्ड है उसका मतलब मैंने क्या बताया, बेसिक। तो यहाँ पर एक बात समझ लो कि एक बच्चे को जो उसके बेसिक स्किल क्लियर करने हैं, उस बेसिक स्किल्स में तीन चीजें क्लियर करनी है। एक तो क्या करनी है रीड, एक क्या है राइट और एक क्या है आपका मैथ। इसी वजह से ये पूरा का पूरा जो निकलता है ये कहता है फाउंडेशनल जो FLN है, FLN अगर पूछेगा कि वो बेस्ड किस पर है तो बेस्ड जो होगा उस पर, उसमें किस चीज को हमने बेस किया, क्या सिखाना है, तो उसमें बच्चे को तीन आर सिखाने हैं। क्या सिखाने बेटा, तीन आर. तीन आर में एक जो आर होगा उसको बोला गया है क्या, रीडिंग। क्या बोला गया, रीडिंग। दूसरा जो बोला गया उसमें क्या बोला गया, राइटिंग। क्या बोला गया भाई, राइटिंग। और जो तीसरा है उसमें बोला गया अर्थमेटिक, है ना। तो यहां जो आप बात कर रहे हैं तो एक बात याद रखना, अर्थमेटिक। तो अगर आपके सामने कोई भी बात आती है तो एक बात क्लियर करते हुए कि छोटे बच्चे को हम क्या बोल रहे हैं, छोटे बच्चे को आप तीन चीजें तीन आर सिखाते हैं। दूसरी बात एक याद रखना, ये जो चीजें हैं FLN ये तीन पर बात करती है। इसके मेरे बच्चा तीन हमेशा याद रखना। देखो तीन शब्द का ये है FLN, है ना। इसमें जो आ, क्लास है अप टू कौन सी क्लास तक होगा, तो याद रखना अप टू क्या होगा, थ्री क्लास तक होगा। कितने तक होगा भाई, थ्री क्लास तक। और दूसरी बात अगर इसमें कोई पूछेगा ये वाली बात कि इसमें जो एज ग्रुप होगा वो क्या होगा, तो एज ग्रुप याद रखना बेटा थ्री टू नाइन ईयर। कितना होगा, थ्री टू, बाद में बहुत जरूरत पड़ेगी। तो इसका मतलब हम यहां से कहना चाहते हैं ये वाली बात, एक छोटा बच्चा जिसकी उम्र क्या है, तीन साल है, उसकी लाइफ में फाउंडेशनल लिटरेसी, फाउंडेशनल न्यूमरेसी का ज्ञान देना, जो उसे अप टू थर्ड क्लास तक पढ़ाना है। अप टू थर्ड क्लास में पढ़ाने के दौरान आप उसे लिटरेसी में रीडिंग और राइटिंग का ज्ञान देंगे, जहां वो बेसिक मूलभूत चीजों को पढ़ना सीखे और लिखना सीखे। और दूसरी तरफ आप उसे बेसिक नंबर का ज्ञान देंगे, जहां वो नंबरों को पहचानना सीखे, नंबरों के बारे में डिफरेंशिएट करना सीखे। कोई नंबर अगर एक दो डैश चार आ जाए तो मिसिंग नंबर का पता करना सीखे, या इसे कह सकते हैं वो बेसिक जो मैथमेटिक्स के एडिशन, सब्ट्रैक्शन और उनको सोल्व करना सीखे। क्लियर है बेटा, याद आ गया, समझ में आ गई कि नहीं? तो देखो यहां से आपके सामने जो पूरा का पूरा निकल के आता है, तो मेरे बच्चे याद रखना फाउंडेशन लिटरेसी एंड न्यूमरेसी जो होगा ये तीन आर पर बेस है, अप टू तीन क्लास तक है, एज तीन से नौ है। लिटरेसी में आप रीडिंग राइटिंग ध्यान देते हैं और न्यूमरेसी में आप नंबर या मैथ या अर्थमेटिक ध्यान देते हैं। क्लियर भाई किसी को यहां तक? आप जिसका जो सवाल हो पूछ सकता है, जिसका जो एक्स्ट्रा कमेंट कर रहा है बेटा वो ना यहां पढ़ेगा ना कहीं पढ़ेगा, मैं बता रहा हूं। अब आप सीधा पूछ लीजिएगा, किसी को यह पूछना कि कोई गड़बड़ या समझ ना आई हो तो पूछ लो। डन भाई, क्लियर? अच्छा स्क्रीनशॉट लेना है, ये लो बेटा ले लीजिएगा। डन। किसी को कोई दिक्कत परेशानी फटाफट बता दो। पंकज यादव अगला एक मैसेज आया बेटा ब्लॉक हो जाएगा, ये मेरा वादा है तुझसे मेरे बच्चे। फटाफट जवाब दे दो बेटा।
अब बाद में ना बहुत सारे लोग इसे कंफ्यूज करेंगे निपुण भारत एनईपी, तो जरा समझना, मैं आपको बहुत सारी चीजें बता के चलूंगा इसमें, ठीक है। अब इसके बाद अगर डन है तो बात चलेगा आगे। अब यहां से आपके सामने आते हैं। अच्छा, बहुत सारे लोग फालतू में पढ़ेंगे, दीक्षा है, निष्ठा है, वो तुम्हें FLN में नहीं पढ़ना। जो लोग तुम्हें शेयरिंग वाला दीक्षा पढ़ा रहे हैं, Diksha is not the part of FLN, पहले समझा दे रहा हूं। एक बात और मैं बता दूं, जब आप पढ़ते हैं तो निपुण में जब जाऊं तो निपुण में तुम्हारी निपुणता मैं बताऊंगा क्या होनी चाहिए। तो अभी सब्र करो कि कौन क्या होगा। अगर आप जानकारी रखते हैं तो आप मुझसे समझ नहीं पाएंगे। जान समझने का मतलब कि आप समझना नहीं चाहते, बस सवाल पूछना चाहते हैं, इसलिए। अब इस बात को थोड़ा सा हमने आगे लिया और आगे लेते टाइम आपके सामने जब आया तो एक बात तो क्लियर होगी कि जब तीन वर्ड हमारे सामने आए FLN, तो मेरे बच्चे FLN में समझ गए। तो अब सिंपल समझो लिटरेसी और समझो। तो अगर मैं इस बात को ये कहना शुरू कर दूं कि भैया ये तो कुछ ऐसा हो गया जो तुमने बताया, अब इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, नहीं ले तो मैं इसको वैसे ही समझा देता हूं। जरा देखो यहां पर जो हमने समझा वही, इसका मतलब फाउंडेशनल जो लिटरेसी है उसमें आप क्या करेंगे, आइडेंटिफाई क्या है लेटर, आइडेंटिफाई क्या है इनिशियल एंड फाइनल, मतलब शुरुआत कहां से होगी, अंत। तो बेसिक जो वर्ड है, मतलब आपने पहले बच्चे को ए सिखाया, फिर बी सिखाया, फिर सी, और उससे अचानक एक वर्ड सिखा दिया कि इन तीनों से मिलके क्या बन जाएगा, कैप। तो बेसिक लेटर को सिखाने के बाद वर्ड तक पहुंचने के प्रोसेस जो प्रक्रिया है ये भी हमने कहां पर सीखी, फाउंडेशन लिटरेसी में। दूसरा, तो अक्षरों को पहचाने और प्रारंभिक या अंतिम शब्दों की पहचान करें। अब उसके बाद रीड क्या करेगा, फेमिलियर वर्ड। तो मतलब मान लो आपने बच्चे को पढ़ाया कैट, तो उससे जो कैट पढ़ा दिया, तो अगर आपने एक वर्ड पढ़ाया कैट तो उससे सिमिलर क्या पढ़ा दिया, रेट, रेट से सिमिलर क्या पढ़ा दिया, मैट। तो आप जो इस तरह से सिमिलर वर्ड पढ़ा रहे हैं तो बच्चा ना राइम में लेके चलेगा और इन चीजों को आसानी से क्या कर लेगा, याद कर लेगा। इसका मतलब जब वो कैट पढ़ रहा हो तो कैट पढ़ ना रहा हो, कैट क्या कर रहा हो, समझ भी रहा हो, तो आप जो है इसका मतलब जो भी चीज बच्चा कर रहा हो उसको ध्यान से क्या करेगा, सुनेगा और ध्यान से क्या है, समझेगा। इसे लिखने की कोई जरूरत नहीं है, अगर नहीं दिख रहा तो कोई बात नहीं, मैं इसे बाद में आराम से यहां लिखवा दे रहा हूं, समझ लो। इसके बाद ये क्या है, ओरली रीड कर पाएगा, फ्लुएंसी कर पाएगा, कॉम्प्रिहेंशन। दूसरी तरफ आइडेंटिफाई क्या करेगा, नंबर, डिस्क्रिमिनेट करेगा नंबर के बीच का भेद की माइनस क्या होता है, प्लस क्या। अब अगर किसी बच्चे को समझ में नहीं आया और स्क्रीनशॉट लो, फिर इसका एक बेस और बताता हूं, ठीक है जी। हिंदी में कोई बात नहीं, नहीं दिख रहा तो ले मेरे बच्चे, मैं इसको यहां समझा देता हूं, तुम यहां समझ लो, कोई दिक्कत नहीं। नहीं दिख रहा तो मेरे को कौन सा रट्टा मार रखा है, मैं तो याद कर, आ जाओ जरा। तो बेटा फाउंडेशनल जो वर्ड में यहाँ क्या है, लिटरेसी है।
जो फाउंडेशनल लिटरेसी है, बस इसमें याद रखना है ना, मूलभूत शब्दों को पहचानना, मूलभूत शब्दों को पहचानना, पहली बात। फिर एक से पहले एक वर्ड जानना, एक शब्द, एक शब्द का ज्ञान। उसके बाद धीरे से क्या होगा, दो शब्द का ज्ञान। उसके बाद क्या होगा, उनको मिलाकर बनने वाले शब्द का ज्ञान, मिलाकर बनने वाले शब्द का ज्ञान। अब इधर देखो, अगर यही बात किसमें पहुंच रही थी, न्यूमरेसी में, तो न्यूमरेसी वाले में हमने क्या बताया, पहले क्या है, मूलभूत अंकों का ज्ञान, अंकों का ज्ञान। दूसरी तरफ जाओगे तो क्या हो गया, एक संख्या वाले, एक संख्या वाले अंक। उसके बाद क्या होगा, दो अंक, दो संख्या वाले। उसके बाद क्या करेगा, जमा और क्या है, घटा, मतलब क्या है, प्लस और माइनस का ज्ञान। तो इसका मतलब यहां से ये वाली बात क्लियर। अब स्क्रीनशॉट ले लो और बोलो डन भाई, आ गया? चलिए रेडी भाई, यहां तक क्लियर भाई, किसी को कोई दिक्कत परेशानी, हाँ या ना? डन। अब जब आप ये सारी चीजें कर लेते हो तो कहानी असली शुरुआत होती है जो छिपा ली जाती है, और जो छिपा ली जाती है उसमें क्या हुआ, उसमें हमारे लिए काम आया। और उसमें जब हम पढ़ रहे थे आगे, तो बढ़ने के दौरान ऐसा हुआ कि आप जब इसे पढ़ेंगे तो FLN ऐड किया गया पहले, यहां FLN जो ऐड हुआ, FLN ऐड हो गया था बिल्कुल बेसिक रूप से एनईपी। तो एनईपी 2020 हमारे सामने आई, उसमें FLN को क्या किया गया, ऐड किया गया। लेकिन उसमें हमसे जो पॉइंट बोले गए, वो पॉइंट जो बोल दिए गए वो तो 2020 में ही बोल दिए गए, बट FLN के इस प्रोसेस को करने के लिए यहां पर कुछ चीजें बनी, और जब यहां पर चीजें बनी तो यहां से असली सवाल बनना शुरू हुआ, और वो असली सवाल जो बनते हैं वो आपको समझाते हैं क्या। इसका मतलब आपने जो भी FLN में रोल दिए हैं उसे हम अलग पढ़ेंगे, जो हमारी पांचवी डिजिट है, लेकिन उससे पहले आप पढ़िएगा, जरूरी बात ये हुआ ये वाला था कि 16 दिसंबर 2021, 16 दिसंबर 2021, तारीख जरूर याद रखना बेटा, हाँ 16 दिसंबर 2021 में एक ना काउंसिल बनी जिसका नाम रखा AECPM। क्या रखा गया, AECPM। AEC का मतलब इकोनॉमिक एडवाइजरी।
council of prime minister. तो अगर तुमसे कोई पूछ लेगा, हिंदी इंग्लिश में सेम ही रहेगी, कोई इसे कुछ सोचे कि सर जी इसका M I N I S T R है ना, कोई ये सोचे कि सर जी इसका इंग्लिश में क्या होगा, तो इकोनॉमिकल है ना, economic advisory council to the principal, to the prime minister भी लिख सकते हो, ऑफ द प्राइम मिनिस्टर जो भी लिखना चाहे। तो ये हुआ ये कि इकोनॉमिक ने, अब जरा इसको समझते रहना, इन्होंने क्या किया, एक रिपोर्ट रिलीज करी। इन्होंने क्या किया, एक रिपोर्ट रिलीज करी, और जो रिपोर्ट थी वो किस पर थी, FLN, कि बच्चे को FLN की नीड है। इसका मतलब यहां से एक आइडिया मिला, लेकिन इस आइडिया को रिपोर्ट में दे दिया गया। लेकिन ये जो रिपोर्ट है, this report was prepared by, this report was prepare. अब तुम सोचोगे ये प्रिपेयर, तो इसे प्रिपेयर किया था, इसे तैयार किया था, इसे तैयार किया था मेरे बच्चे। कोई बोलेगा रिपोर्ट किसने दी, तो याद रखना रिपोर्ट दी गई किसको, ईएसी को। उस रिपोर्ट को तैयार किसने करा, उसे तैयार किया था आईओसी। किसने किया था, आईओसी। अब तुम सोचेगा आई, आईओसी का मतलब institute, institute of competitiveness, competitiveness Hindi में मत लिख लेना, इंस्टीट्यूट ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस ने इसे क्या किया, तैयार किया। अब जरा देखो इसमें लिटरेसी में थोड़ा आगे जाके कहां हम देखते हैं जानकारी। तो हमने कहा 16 दिसंबर 2000, बड़ा इसमें बड़ा आराम से समझना, क्योंकि इसीलिए केवीएस ने इसे दो जगह डाला है, इसे यूनिट 2 में भी डाला गया और उसके बाद इसे यूनिट 5 में भी, तो तुम आराम से समझना। या तो हमने कहा कि जो FLN है वो 2020 वाला तो हम पढ़ेंगे जो एनईपी में है, लेकिन उससे अलग 16 दिसंबर 2021 को एक रिपोर्ट दी गई, जिस रिपोर्ट किसको सौंपा गया, EAC, economic advisory council to the prime minister. Report को तैयार करने का काम किया था institute of competitiveness, C O M P E T I T I V E N E double S, ठीक है। मतलब इसे हिंदी में लिखोगे तो भाई कंपटीशन वाला इंस्टीट्यूट नहीं, ऐसा इंस्टीट्यूट ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस याद रखना। बट यहां से जब हुआ तो इसका एक टारगेट रखा गया, और जो टारगेट रखा गया कि इसका टारगेट रखा गया कि बच्चे के क्या हो, बेसिक स्किल्स क्लियर हो, और जो बेसिक स्किल्स क्लियर हो वो किसमें हो, वो FLN. और FLN में तुम समझ ही गए कि लिटरेसी में और क्या है, न्यूमरेसी। अब इस बात को जब आगे बढ़ाया गया तो एक टारगेट रखा गया, और जो टारगेट जो लोग जिन्होंने पुराना पढ़ा होगा वो आपको बोलेंगे ये टारगेट अचीव होगा 2025 तक। नहीं, याद रखना 2025 जहां भी पढ़ोगे गलत है। गवर्नमेंट की रिसेंट निपुण रिपोर्ट ने दे दिया है कि ये टारगेट होगा अब अचीव कब, 2026 2027। जैसे तुमसे ये बोल दिया जाए कि तुम्हारी केवी की जो ज्वाइनिंग है वो करनी है जुलाई तक, तो इसका मतलब टारगेट रख दिया गया। तो गवर्नमेंट ने भी टारगेट रख दिया कि बच्चों को जो बेसिक स्किल्स है वो ये FLN वाली मिल जानी चाहिए, सारे के सारे एट्रीब्यूट्स मिल जाने चाहिए, इक्विपमेंट मिल जाने चाहिए, ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर हो जाना चाहिए कि बच्चे सारी चीजें सीख पाए। तो 2026 2027 इसका टारगेट रखा गया है। अगर कोई आपको 2025 पढ़ा रहा है तो वो आपको पुराना यूट्यूब से कहीं से देख लिया होगा। याद रखना इस बात को मैं बार बार बोल रहा हूं, this is not to two thousand twenty five. ये फाइनल क्या होगा, निपुण के अंदर FLN को पाने का जो टारगेट रखा गया वो क्या रखा है, 2026 2027। बोलो जरा कौन सा साल रखा गया है, 2026 2027। फाइनल करो एक बार, फाइनल करो, डन, आ गया क्लियर। अरे पोर्टल पर रेगुलर क्लास है वो बेटा कोई और था, मतलब मैं जानता हूँ, छोड़ो छोड़ो, वो शुरू में ही क्लास का मूड खराब करने के लिए आ जाता है, तुम्हारा टाइम खराब करने के लिए। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, अपन हिलेंगे नहीं हम। जो स्क्रीनशॉट लेना है बेटा लो, फिर इसके बाद आगे बढ़ रहा हूं। स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो, डन। अब जब ये काम हो गया तो इसको तो कर दिया गया। अब इसको जब हमने देखा तो हमने जान लिया कि FLN के तीन, बट FLN को क्लियर कराने के लिए यहां तो मेरे बच्चे ये देखो मैं वेबसाइट भी दिखा दूं, ये वेबसाइट आप सर्च कर सकते हो EACPM। आपने कहीं भी कुछ भी पढ़ लिया होगा लेकिन FLN का आप ऑथेंटिक, ये मैंने वेबसाइट भी, अगर आप EAC-PM डालोगे तो आपको इकोनॉमिक एडवाइजरी है ना in to the prime minister ये मिल जाएगा और वहां पर आपको देखने को मिल जाएगा व्हाट इज EACPM। तो यहां तक क्लियर हुआ। अब EACPM के क्लियर होने के बाद आपके सामने अगर सवाल आ जाएंगे तो हमने भाई क्लियर कर दिया। Economic advisory council to the prime minister जो होगी उसने अपनी रिपोर्ट कब दी गई, उसको रिपोर्ट 16 दिसंबर 2021 को। और मेरे बच्चे foundational learning across children age जो होगा वो एज कितनी रखी गई बताओ जरा। Option number A up to three years, option number क्या होगा अप टू थ्री इयर्स, या कहता है option number B up to क्या होगा थ्री टू नाइन इयर्स, क्या होगा three to nine. Option number C six to fourteen, option number D आप थ्री टू एटीन। बताना जरा क्या जवाब होगा इसका, जरा जल्दी बताओ क्या जवाब होगा भाई इसका। जी हम्म बेटा मेरी जो बुक है उसमें आप ही वाला ना जो आप बुक देखेंगे इसमें ये सारी चीजें आपको ना दो जगह हमने FLN को उसी आधार पर बनाया है। जब आपके पास पहुंचेंगे तो आप पाएंगे कि आपको उसी आधार पर किताब दी गई है ना कि कोई। तो जब आप यूनिट टू जाओगे तो बुक का ना आ, बुक का पेज नंबर देख लेना, मैं बता देता हूँ रुको। यूनिट टू में जब जाओगे तो ये रहा पेज नंबर 123 है जहां पर आपको FLN देखने को मिलेगा, और उसके बाद फिर NEP है जहां पर आपको अलग देखने पड़ेगा। ठीक, अब यहां तक जब आपने जवाब दे दिया तो बहुत बढ़िया, थ्री टू नाइन।
अब इसके बाद कहानी बढ़ी और इस कहानी को नया ताजा करने के लिए अब हमारे सामने तीन आर भी क्या है, क्लियर है। और जो मेरे तीन आर है वो तुम समझ गए, मेरे तीन आर क्या होंगे यहाँ, तो मेरे बच्चे तीन आर में क्या है रीडिंग, तीन आर में क्या है राइटिंग और तीन आर में क्या है अर्थमेटिक। अभी तुम्हारी कहानी में तुमने FLN पढ़ा नहीं है, FLN एनपीई के हिसाब से क्या होगा, एनईपी के हिसाब से वो भी पढ़ना है। अब इसको पूरा करने के लिए कि चलो भाई इसको पूरा करेंगे, तो पूरा करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया मेरे बच्चे यहाँ, तो एक जो उसके फाइव पिलर रखे गए, क्या है, तो अगर कोई पूछेगा कि FLN के फाइव पिलर कौन से हैं, FLN के फाइव पिलर, पांच पिलर रखे गए। अब देखो पांच पिलर याद रखने की ट्रिक याद रखना, तो पांच पिलर को याद रखना अबे एल जी है ना, अबे एल जी, तो इसको याद रखने की ट्रिक क्या होगी, अबे एल जी। तो ये जो किताब में मैंने ट्रिक बना के दिया है, चिंता ना करिएगा, ये क्या है, अबे एल जी। आज कुछ व्हाइट से ज्यादा नहीं हो रहा क्या, मेरे को ही लग रहा है, अच्छा व्हाइट सेट गया। ये क्या है, अब इसके हमने क्या रखे, हाँ आ जाओ चलिएगा बताइए। तो यहाँ बेटा इसमें जय, यहाँ से तीन चार क्वेश्चन यहाँ बनेंगे मेरे बच्चे, और उसके बाद आगे के जो क्वेश्चंस बनेंगे वो आपके इंटरव्यू में सबसे ज्यादा बनेंगे, जो क्वेश्चन उठेगा वो भी बताऊंगा। यहाँ FLN के क्या ट्रिक क्या याद रखोगे, अबे एलजी। अब तुम कहोगे सर जी अबे एलजी क्या है, तो मेरे बच्चे अबे एलजी को एक एक समझ लेंगे, आ जाओ। तो अबे एलजी में जो ए है, सबसे पहले आप बच्चे को एक्सेस दिलाओ, बच्चे को क्या दिलाओ, पहुंच दिलाओ। कहां तक की पहुंच दिलानी है कि आपको बच्चे को एक्सेस दिलाना है किस चीज का, एक्सेस टू एजुकेशन। इसका मतलब पहली वाली बात ये क्या होगा, एक्सेस टू एजुकेशन है ना, शिक्षा तक पहुंच होगी, शिक्षा तक पहुंच। अब शिक्षा तक अगर पहुंच जाएगा तो उसके बाद जरूरी है कि भैया तुम ऐसा ना कि बस पढ़ाते रहना, उसकी बेसिक जो हेल्थ है, उसकी जो बेसिक हेल्थ है, मूलभूत जो उसका स्वास्थ्य है, उस पर भी आपको क्या रखना है, मूलभूत स्वास्थ्य को भी क्या रखना है, ध्यान में रखना है। अब जब मूलभूत स्वास्थ्य हो जाएगा तो भैया ऐसा है कि फिर ई वाला भाई साहब क्या बोले, ई बोलेगा भैया कि जो बच्चा educational E D U C A T I O N A L, उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर भी, बेसिक इंफ्रा मतलब क्या होगा, एजुकेशनल जो इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, इसका मतलब आप उसके लिए शैक्षिक जो है अवरचना भी करेंगे। क्या करेंगे, शैक्षिक अवरचना होता है बेटा जरूरतें जो होती है ना, अवरचना। अब देखिए अवरचना, अवरचना, लेकिन उसके बाद क्या है एल, एल का मतलब ये होगा कि आपको जो यहां देना है बच्चे को कि जो करा रहे हैं उसके क्या हो, लर्निंग के क्या निकले, आउटकम भी निकले, लर्निंग के क्या निकले, आउटकम निकले। इसका मतलब बस पढ़ाना पढ़ाना मतलब नहीं है, अधिगम का क्या है, एक सार भी निकल गए, और अधिगम का क्या हो उससे बच्चा रिजल्ट समझ पाए, अधिगम का क्या है परिणाम निकल पाए। और जब अधिगम का परिणाम निकल जाएगा तो इसका मतलब बात में गवर्नमेंट खाली ना बैठे, और जो गवर्नेंस है।
गवर्नेंस है। इसका मतलब सरकार हमेशा जब भी जरूरतें हों तो FLN से रिलेटेड हमेशा पूरी जरूरतें पूरी करते रहे। बात समझ में आई, हाँ या ना? तो इसका मतलब अगर कोई तुमसे पूछेगा ये सवाल कि बताइएगा कि बताइएगा ये वाली बात कि हमें ये बताना है कि FLN के पांच पिलर, पांच पिलर होते बेटा, जैसे तुमने चारपाई देखी होगी ना, तो चारपाई ऐसे चार पहियों पे खड़ी होती है, तो इसे चार पहिए बोलो, चार पांवों पे खड़ी होती है। तो इसी तरीके से हमारा FLN भी पांच चीजों पर बेस करता है कि ये तभी सक्सेस हो पाएगा जब इसके पांच मोटिव होंगे। पांच कि आपको जो एजुकेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर है वो देना है, दूसरी तरफ आप बच्चों तक ये पहुंचाना है, तीसरी बात आप बच्चे के मैसेज, मतलब आप इस तरह पढ़ाइएगा कि बच्चा टेंशन ना ले, बच्चे को पढ़ने में, मैथ पढ़ने में दिक्कत ना हो, भाषा पढ़ने में दिक्कत ना हो, उसे टेंशन ना हो, ठीक है। तीसरी तरफ आप जो पढ़ा रहे हैं उसका एक रिजल्ट आए, वो ऐसा ना हो कि पढ़ाया गया और छोड़ दिया गया और लास्ट में कहता है सरकार को जब जब इसके लिए जरूरत लगे तो सरकार इसमें हमेशा अपना पार्टिसिपेट करती रहे। क्लियर है, हाँ या ना? डन भाई, डन। चलो भाई स्क्रीनशॉट ले लो, आ जाओ यहां जरा। अच्छा, आप लोगों को अगर ये लगता है कि आपका अध्यापक वाला तरीका ये होता है, बेटा मेरे लिए बड़ा आसान हो सकता है। मैं जब ना अपने पोर्टल में भी और यहाँ भी हम एक बात करके चलते हैं कि कभी भी ना पीपीटी को ऐसे लिख के और उस तरह अगर मैं करता चलूं तो मेरे से नहीं समझा जाए, तो आपको जहां जैसा अच्छा लगे वो देखेगा। मेरा तरीका समझाने में ज्यादा मायने रखता हूं, मैं लिखने में कम समझाने में ज्यादा रखता हूँ। क्लियर भाई, आ गया समझ में, हाँ या ना? क्लियर। अब इसके बाद जब आगे बढ़े तो यहां आगे बढ़ते टाइम आपके सामने आप में से ना जितने भी चालाक, तो मैंने अब एल जी क्लियर हो गया बेटा, अब एल जी, अब आप में से जितने भी लोग हैं, चलो एक काम कर लेते हैं, देख लेते हैं आपकी जानकारी कितनी बढ़िया है कितनी नहीं। और ये सवाल है मेरा आपसे ये कि तुम लोगों ने, कितने लोगों ने निपुण पढ़ा हुआ है, कितने लोगों ने निपुण पढ़ लिया, चलेगा, कितने लोगों ने निपुण कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह पढ़ लिया होगा ना, कुछ ना कुछ तो पढ़ ही लिया होगा। FLN खत्म नहीं हुआ, FLN की शुरुआत नहीं, कितने लोगों ने निपुण पढ़ लिया होगा बताओ जरा। हाँ जी, निपुण के बारे में कितने लोगों ने पढ़ लिया? बहुत बढ़िया। हाँ जी, हाँ जी, हमने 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 हमने, चलो अगर पढ़ लिया है तो एक काम करो, तुमने निपुण भारत की फुल फॉर्म तो मैं जानता हूं सारे लोगों ने ही पढ़ ली होगी, उसमें तो मैं टेंशन ही नहीं ले रहा, लेकिन आज ना तुम्हारी पढ़ाई को दे देता हूं। मैं अगर इंटरव्यू में पहुंच जाया, तुम्हारे सामने मैं इंटरव्यू ले रहा हूं, तो मैं तुमसे सीधा सीधा ये पूछ लूंगा कि तुम्हें ये बताना है कि निपुण भारत जो प्रोग्राम है, निपुण भारत जो प्रोग्राम है, अब आपके सामने जो निपुण भारत प्रोग्राम आता है, आपको मुझे ये बताना है कि उसकी टैगलाइन क्या है। जो बच्चे मेरे से पोर्टल पर वैसे पढ़े हो तो उनको तो मैं कहते हैं निपुण भारत की टैगलाइन बता दो, निपुण भारत की टैगलाइन बता दो भाई, फिर मैं समझा दूंगा तुम्हें।
चलो अब अगर आपके सामने ये है तो निपुण भारत की फुल फॉर्म तो सबको पता है, आगे ना तुम अपने उस पे, इसलिए मैं कहता हूं बेटा तुम लोग जो पढ़ रहे हो ना वो बहुत ऊपर ऊपर है, चलेगा नहीं पता ना तो आ जाओ जरा मैं बताता हूं ये वाली बात। निपुण भारत की एक लाइन जो होगा, तो निपुण भारत की जो लाइन है वो है निपुण भारत का सपना। इसकी टैगलाइन क्या है? निपुण भारत का सपना। और अणे लिखा वहां पर, निपुण जो लिखा होगा वहां पर न नहीं लिखा, अणे है। निपुण भारत का सपना, निपुण भारत का सपना, याद रखा ये लाइन, निपुण भारत का सपना, सब बच्चे समझे, सब बच्चे समझे। देखो अब समझे तो तुम्हें पता है किसके बारे में बात कर रहे हैं, गणना। तो यहां पर क्या होगा, निपुण भारत का सपना, सब बच्चे समझे, भाषा और गणना, भाषा और गणना। ईमानदारी से बताना ये वाला तुमने निपुण तो पढ़ा होगा, कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने निपुण की ये वाली बात पढ़ी, बताओ? नहीं पढ़ी ना, तो तुम जो मेरे बच्चे पढ़ रहे हो ना और जो तुम जान रहे हो, इसी में बस फर्क है कि आप पढ़ते क्या हो, आपके लिए क्या अच्छा क्या बुरा है, है ना। यहाँ तुम बड़े आसानी से कह दोगे, लेकिन चीजें डिटेल में पढ़ा करो, ऊपर ऊपर नहीं। तो निपुण भारत का जो सपना है उसकी टैगलाइन याद रखना, निपुण भारत का सपना, सब बच्चे समझे, भाषा और गणना। स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ेंगे। डन डन भाई। बेटा एक बार ये वाली, ये निपुण के बारे में बताना जरूरी था मेरे को, बहुत सारे लोग थे जिनको लेके ना बड़ा वो हो रहा था, तो मैंने सोचा कि एक बार इसको बता दूं। हाँ ठीक है, अब चलेगा निपुण भारत के इसके बाद ना यहाँ, तो निपुण भारत का जो ये था, तो ये बेटा जरूरी था क्योंकि यहाँ ना ये वाली वीडियो में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वैसी पढ़ा रहा हूं जैसी मैंने अपने ऑनलाइन बैच में पढ़ाई है, और वो इसलिए मैं आपको डिफरेंस नहीं कर रहा क्योंकि मैंने निपुण की और FLN की जो वीडियो आप तक पहुंचते हुए देखा है वो बिल्कुल एक अलग ही है, जिसमें आप ना समझ पाएंगे, आपने ऊपर ऊपर जानकारी, तो मेरी तरफ से प्रयास था, इसे आप समझ लीजिएगा। तो निपुण भारत का जो है, अब निपुण भारत की जो फुल फॉर्म है वो सारे लोग जानते हैं, नेशनल होता है, इनिशिएटिव होगा, national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy. तो निपुण भारत की जो फुल फॉर्म है उसके लिए कोई ज्यादा दिक्कत है नहीं, अब ये आप जानते ही हो। निपुण भारत को मैंने आपके सामने, तो निपुण भारत की जो फुल फॉर्म है, अब तो जितने लोगों को नहीं पता तो मेरे बच्चे ये अपडेट कर लेना कि निपुण भारत जो है, निपुण भारत जो होगा वो FLN के अंदर जो आएगा, FLN को प्रमोट करने के लिए आप किसको लाए हैं, निपुण को। अब एक बार जरा मेरी बात समझ लो, मैं इसे और आसान कर देता हूं सीक्वेंस में। शुरुआत हुई यहां कि पहले आपके लिए NEP आती है, कब, 2020 में। NEP 2020 के अंदर क्या आता है, FLN आता है। उस FLN की सक्सेस को पाने के लिए आप एक कमेटी बनाते हैं, रिपोर्ट देते हैं एईसी, जिसको पीएम को जाती है। कितनी तारीख को? 16 दिसंबर 2021 को। उसकी सक्सेस को पा लेने के लिए उसके बाद एक और कॉन्सेप्ट आता है और जिसको नाम दिया जाता है आपका निपुण, है ना। यहाँ इस रिपोर्ट को जो तैयार किया था वो एओसी ने तैयार किया था। इस रिपोर्ट के बाद एक और कॉन्सेप्ट आता है जिसको बोला जाता है निपुण, और जो निपुण है, निपुण आता है जुलाई में, जो 5 जुलाई, तो 5 जुलाई के बाद 2021 में यहाँ, तो इसका मतलब आप इसे मर्ज कर देते हैं किसके साथ? ईएसी के साथ। तो जितने भी लोग जानना चाहते हैं तो याद रखिए इस बात को कि निपुण का अपना मतलब है और इसका अपना। अब यहाँ तो लेकिन अगर कोई तुमसे पूछेगा तो बेसिक कॉन्सेप्ट में अगर तुम्हारे सामने निकल के आएगा तो बस मेरे बच्चे याद रखना कि निपुण के बारे में अगर डिटेल होगी तो ये रहा। इनिशिएटिव का जो नाम है, इसका नाम क्या है? इंग्लिश में लिखना, हिंदी में। एन फोर क्या है? National initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy. दूसरा कहता है इनिशिएटिव किसके अंदर है? तो बेटा सेंट्रल गवर्नमेंट है, और सेंट्रल गवर्नमेंट में पहले मिनिस्टर हुआ करती थी एमएचआरडी। क्या होता था? एमएचआरडी। एमएचआरडी अब बदल गया है और वो बदल गया है ministry of education. Ministry of education किसमें बदलता है? एनईपी 2020। एनईपी 2020 जो हमारा वो है एमएचआरडी मिनिस्टर, उसको किसमें कन्वर्ट कर देता है? उसको अब कन्वर्ट हो जाता है हमारा किसमें? एमओई में। और ये लॉन्च किया था उस टाइम के एजुकेशन मिनिस्टर जिनका नाम था रमेश सिंह पोखरियाल, और अब फिलहाल जो आपके सामने है वो है हमारे धर्मेंद्र प्रधान। और ये जो लॉन्च डेट हुई थी ये हुई थी 5 जुलाई 2021। उसके बाद रिपोर्ट आई 16 दिसंबर में। तो यहां तक की जानकारी के बाद आगे बढ़े जी, क्लियर। अब जब इसके बाद आपके सामने आता है, जब आप इसके सामने आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ने के बाद यहां निपुण खत्म नहीं होता। और निपुण में जो आप लोग जो मुझसे पूछ रहे हो सबसे ज्यादा जो जरूरत है, सबसे ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट जरूरी है ये, ये अगर आपको किसी ने नहीं पढ़ाया तो आपका FLN पूरा नहीं हुआ है ना, चाहे मैंने ही क्यों ना पढ़ाया। तो जो लोग बेटा एक बार प्लीज आ जाओ, इसको पढ़ लो ध्यान से, मैसेज बंद कर दो। मेरी जिंदगी में, तुम्हारी जिंदगी में मेरे को ये नहीं पता कि मैसेज तुम कैसे कैसे नौकरी पालोगे मेरे बालक, तुम है कैसे पालोगे भाई जो मैसेज कर रहे हैं। तुम्हारी जिंदगी में भागा दौड़ बस यही रह जाएगी कि ये मास्टर बढ़िया, वो बढ़िया, फलाना। अरे जहां तुम्हें बढ़िया लगे वहां पढ़ लो यार, ना मुझे बताना। और ना आप समझो इस बात, अगर आप नहीं समझोगे तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है, फिर तो कोई नहीं है, हम भी आएंगे और भी आएंगे, आपकी क्लास का टाइम लेके जाएंगे। याद है तो एक मेरे बच्चे जो बेसिक FLN है और निपुण में जो लक्ष्य रखे गए, लक्ष्य, तो लक्ष्य उसको ले पाने के लिए बीजी, बी का मतलब है बाल वाटिका, बी का मतलब क्या है? बाल वाटिका। जी का मतलब जो होगा यहां पर, एक है ग्रेड 1, आपके लिए क्या है? एक है ग्रेड 1, दूसरा क्या है ग्रेड 2 और तीसरा क्या है ग्रेड 3। इसका मतलब इसके लक्ष्य में तीन चीजें शामिल की गई, एक है बाल वाटिका प्लस में क्या है ग्रेड वन, ग्रेड टू और ग्रेड। अब इस बात को जानते हो और इस बात को आगे बढ़ते हुए जब आपके सामने ये वाली चीजें आती हैं तो सबसे पहले आपको पढ़ना होता है। तो आपने बहुत जगह ऐसा एक फोटो देखा होगा, तो ये फोटो आपको कंफ्यूज करे तो इसलिए मैं आपको बिल्कुल आसानी से एक चीज समझा रहा हूं। बिल्कुल यहां देखना, उसे मैं बाद में पढ़ा दूं। यहां देखो, यहां हमने foundational F O U N D A T I O N A L, जैसे मैं फाउंडेशनल वर्ड लिख रहा हूं इसी आधार पर आप बच्चे को शुरुआत में line to line word to word पढ़ाते हैं। फाउंडेशनल में आते जब हैं तो एक तरफ आपके सामने फाउंडेशनल लिटरेसी है, एक तरफ आपके सामने फाउंडेशनल न्यूमरेसी है। इस चीज को रिप्रेजेंट करने के लिए हमने इसका एक ग्राफ बनाया और इसमें कहा गया ये कि आपको जो करना है यहां से, तो हमने एक पॉइंट रखा बाल वाटिका का, एक रखा ग्रेड वन का, एक रखा ग्रेड टू का और एक रखा ग्रेड थ्री। पहली बात तो इसमें आपने जो रखा तो एज जो अप टू है, क्लास कहां तक होगी, क्लास तो कितनी होगी थर्ड तक। उसके बाद कोई एज पूछेगा तो एज जो होगी वो कितना होगा बेटा, थ्री टू नाइन होगा। और इसके अलावा तो इसका मतलब जब बाल वाटिका में FLN होगा तो बाल वाटिका में जब भाषा होगी तो सबसे पहले वो FLN यहां बच्चे को क्या करना है, पहचानना। इसका मतलब बच्चा बेसिक शब्दों को क्या करेगा, पहचानेगा। ये बाल वाटिका का काम है। बाल वाटिका में ही जब जाएगा तो अगर न्यूमरेसी वाली बात होगी तो बच्चा वन टू नाइन या आप इसे कह सकते हैं नाइन तक भी। क्यों, इसके बारे में स्टार, तो एक से लेके दस तक के नंबर को क्या करेगा, पहचानेगा। उसके बाद जैसे ही वो ग्रेड वन में पहुंचेगा तो ग्रेड वन में है मतलब ये कि बच्चा उसका अर्थ के साथ, मीनिंगफुल अर्थ के साथ समझ पाएगा। अर्थ से समझाना, इसका मतलब अगर कैट दिया है तो कैट वर्ड को वो क्या करेगा, समझेगा। और यहां पर उसकी जिंदगी में जो आएंगे चार से पांच सरल शब्द आएंगे, four to five easy word. इसका मतलब चार से पांच इजी वर्ड को समझाना। यहां थोड़ा छोटा पड़ रहा है, एक बार मैं आगे ले लूं क्योंकि मेरे पास जगह कम पड़ रही है, है ना, यहां लिख के, क्योंकि ये सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट है भाई। इसको जो मैसेज बंद करके पढ़ लोगे तो ज्यादा अच्छा। बस ये फर्क है यूट्यूब पे थ्योरी पढ़ाने का, अंदर नहीं करेगा बच्चा, लेकिन तुम्हें कितना भी समझाते रहो तुम्हारे मैसेज चलते रहेंगे। और उसमें क्या कर सकते हैं बताओ, है ना मेरे बच्चे यहाँ पर। तो इसका मतलब जो तीनों कैटेगरी हमने ली है इसको बड़े आराम से समझ लो। ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे आसान मैं समझा भी नहीं सकता, मेरे को लगता है ना आप समझ पाओगे। फाउंडेशनल, तो हमने यहां पर मूलभूत इसमें क्या लिखा है, लिटरेसी, इसका मतलब साक्षरता वाली बात। और इधर आपका क्या है, न्यूमरेसी, अंक ज्ञान। अब हमने इसको क्या कर लिया बेटा, स्क्रीनशॉट ले लेना, समझ लो, इंटरव्यू पूछेगा। और ये क्या है, ग्रुप जो है, तो इस ग्रुप में हमने सबसे पहले जो लिया है, हमने किसको लिया भाई, हमने बाल वाटिका लिया। हमने क्या लिया, बाल वाटिका।
बाल वाटिका। तो जो बाल वाटिका है, अगर कोई तुमसे पूछेगा कि बाल वाटिका का एज ग्रुप क्या होगा तो वो बताता हूं। उसके बाद तुम्हारे सामने क्या आएगा, ग्रेड वन आएगा, ठीक है। उसके बाद मेरे बच्चे दूसरा क्या आएगा आपके सामने, ग्रेड क्या है टू, और ये क्या आ जाएगा आपके सामने ग्रेड थ्री। तो याद रखने के तरीके समझते चलना बस। तो अब इसके अंदर जाएंगे, फिर इसके अंदर यहाँ मैं चाहता तो मैं इसे ना रटवा सकता हूं आपको, बस फोटो दिखाता और काम हो जाता, बट फोटो दिखाने से काम नहीं चलेगा क्योंकि आपको इसको समझना पड़ेगा और समझते टाइम। तो बाल वाटिका वाला जो एरिया आया, बाल वाटिका वाले ने हमें बताया कि भैया बाल वाटिका में हम सबसे पहले जो एज ग्रुप अगर होगा तो एज ग्रुप इसमें बेटा याद रखना, अगर इसमें कोई एज ग्रुप पूछ ले तो एज ग्रुप नॉर्मल रखना इसको पांच से छह ईयर, कितना होगा पांच से छह। कोई ग्रेड वन में पूछेगा तो ये क्या होगा छह से सात, अगर नीचे की तरफ जाएगा तो ये क्या होगा सात से आठ, और अगर इधर पूछेगा तो आठ से क्या होगा नौ। बाकी तुम समझ गए होंगे क्योंकि थ्री टू नाइन था तो थ्री टू नाइन की वजह से हमने लास्ट में नौ साल तक आपके सामने आ गया। अब आपके सामने यहां आते हैं, है ना, तो आपके सामने अगर दूसरी बात, तो अगर कोई पूछेगा बाल वाटिका में लिटरेसी का क्या मतलब है, तो लिटरेसी का यहां मतलब होगा बिल्कुल क्या, आपको अक्षर और ध्वनियों की पहचान देनी है। सबसे पहले क्या, अक्षर की पहचान। तो इसका मतलब बच्चा क्या है, आइडेंटिफाई करेगा, जो मैंने आपको बताया यहां। तो अक्षरों की बेसिक पहचान करेगा, बेसिक बिल्कुल सरल, कम से कम क्या होगा, मिनिमम क्या होगा, दो वर्ड पढ़ ले, मिनिमम क्या है, दो वर्ड पढ़ ले, आसानी से इस बात को कर ले बाल वाटिका में ये वाला। अब उसके बाद अगर होगा मिनिमम कितना होगा, दो वर्ड हो गए। न्यूमरेसी में अगर जाएंगे तो न्यूमरेसी वाले में याद रखना वो क्या करता है, दस से दस तक के अंकों की पहचान, दस तक अंकों की क्या करेगा, पहचान करेगा, क्या करेगा, पहचान करेगा। और दूसरी बात, वो अगर जो यूज भी करेगा तो नंबर क्या करेगा यहां पर, तो बेसिक जो है, बेसिक जो है वो क्या करेगा, किसी संख्या को पहचान लेगा या किसी की क्या है आकृति फिगर को पहचान लेगा। अब जब वो आगे जाएगा ग्रेड वन में, तो यहां पर वो जो मिनिमम दो वर्ड सीखता था ग्रेड वन में याद रखना वो क्या करेगा, चार से पांच सरल शब्द सीख पाए, चार से पांच सरल शब्द सीख पाए। अब पांच, चार से पांच सरल शब्द अगर वो सीख लेगा तो इधर की तरफ अगर वो आएगा तो ग्रेड वन में आप उसे दीजिएगा इतना कि वो क्या करे, वो 99 अप टू 2 डिजिट, क्या कहता है बेटा, अप टू 2 डिजिट वाला क्वेश्चन है, अप टू 2 डिजिट वाला होगा, या नॉर्मली आप उसे याद रखना 99 तक, और 99 तक तो पढ़ ले, लेकिन साथ साथ में वो इजी वाला सरल जो है, इजी वाला सरल क्या करे, जोड़ भी सीख जाए और साथ में क्या है, घटा सीख जाए। अब जब वो सात से आठ तीसरी कैटेगरी में आता है जिसे ग्रेड टू बोलेंगे, तो वहां क्या मतलब क्या होगा, बच्चा अर्थ के साथ पढ़े, अर्थ के साथ क्या है पढ़े, अर्थ के साथ पढ़े, लेकिन यहां शब्दों की जो संख्या है वो चार से पांच नहीं पैंतालीस टू साठ हो जाती है। इसका मतलब यहां पर कितने, अप टू 45 टू 60, यहां पर वो बच्चा क्या है कि प्रतिध्वनि से 45 से 60 वर्ड जो है वो रीड कर पाए। क्या कर पाए? रीड। अब अगर इधर आएगा नंबर के केस में तो नंबर में कहता है जो ग्रेड टू होगा उसमें अब दो डिजिट नहीं है, क्या है? दो डिजिट नहीं है, वो यहां पर क्या करेगा? तीन डिजिट वाला, मतलब ट्रिपल नाइन जो वर्ड है तो निन्यानवे तक की संख्याएं क्या है, नौ सौ निन्यानवे तक की जो संख्याएं हैं की जो संख्या है वो पढ़ भी लेगा और क्या कर लेगा, लिख भी ले, पढ़ भी ले, पढ़वे लिख ले। अब ये, अब उसके बाद अगर आप बढ़ोगे तो जो हमारा ग्रेड थ्री है, ग्रेड थ्री में आ जाएगा कि बच्चा अप टू मतलब साठ वर्ड कब तक बोल पाएगा या साठ वर्ड पर मिनट क्या होगा। तो याद रखिएगा मिनिमम यहां पर रिक्वायरमेंट आती है कि इस टाइम तक आते आते बच्चा क्या है साठ वर्ड तो क्या है बिना उसकी दिक्कत के पढ़ ले, और जो नंबर है वो नौ सौ निन्यानवे से हो जाते हैं नौ हजार नौ सौ निन्यानवे, और नौ हजार निन्यानवे के बाद यहां पर उसके सामने आता है कि नंबर जो है यहां पर वो क्या है, बेसिक जो सरल था, अब निन्यानवे तक वो क्या कर से निन्यानवे तक घटा और निन्यानवे तक क्या कर पाए जोड़, लेकिन दूसरी तरफ नौ सौ निन्यानवे तक संख्या है पढ़ पाए, लेकिन साथ साथ में यहां शुरुआत होगा बेसिक, यहां पर वो गुणा करना भी सीख जाए, कौन से वाली, सरल। तो अगर कोई बेसिक सरल, अब भाई किसी को ना समझ में आए तो पूछ लो, फिर मैं आगे बढ़ूंगा, ये पढ़ाने लायक नहीं है। हम्म? पोर्टल में बेटा एक चीज है ना, ये वाली ऐड करते टाइम मैंने वीडियो ऐड करी थी, ये वाला मैंने उस दिन लास्ट में बता दिया था कि एक चीज करते टाइम ना याद करो, जब मैंने पहली क्लास में हुआ क्या था कि तुम लोग देखो यही चक्कर होता है, एक बार मैं सबको बता दूं, पहले दिन ना हमारे पोर्टल में भी चकचक चल रही थी, ऑनलाइन और ऑफलाइन में दो ही फर्क है कि ये बैच मैंने पहले दिन में ही ऑफलाइन में पढ़ा दिया था, लेकिन ऑनलाइन में मेरे दिमाग से स्किप कर गया। क्यों स्किप कर गया? क्योंकि तुम बीच में जो चैट करते हो ना, तो चैट आपके पूरे सिस्टमेटिक तरीके को क्या हिला देती है। यहां तक समझ में आया? हाँ है ना? स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ जाएंगे। क्लियर? लास्ट वाले में नाहिद क्या कहता है बेटा कि ग्रेड तीन का जो बच्चा होगा वो एटलीस्ट मिनिमम किताब अगर उसके सामने हो तो साठ वर्ड पर मिनट पढ़ पाए। क्या है साठ वर्ड क्या है? तो याद रखना ये जो क्वेश्चन है ये चार से पांच, ये पर मिनट के कॉन्सेप्ट में माने जाते हैं। किसमें माने जाते हैं? पर मिनट के। तो सिक्सटी वर्ड पर मिनट अगर वो पढ़ पाएगा तो इसका मतलब वो क्या होगा आगे। और यही थे, आप भी जब यूट्यूब पे आते हो बात करोगे तो बेटा स्किप होना है, क्योंकि तुम्हारे मैसेज के चक्कर में दिमाग कहीं और जाना जाना है। आ गया है ना? चले आगे। हम्म, चलेगा, पेड वालों को आ जाओ। तो इसका मतलब बाकी चीजें, एक बात और याद रखना जिंदगी में, जैसे नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार, तो जिसके पास चार होगा उसके पास तीन होगा, जिसके पास तीन उसके पास दो, जिसके पास दो उसके पास एक। इसका मतलब ये कि ग्रेड तीन तक आते आते आपके पास ऊपर की सारी चीजें आ जाएंगी। ये तो आपने जब पढ़ लिया तो इसे पढ़ने के बाद, इसे पढ़ने के बाद जब आप ये पढ़ लेते हैं तो यहां से फिर FLN के बाद अगर आप बढ़ेंगे तो क्योंकि आपकी जो जरूरतें हैं अब आपको अगर उसमें थोड़ा सा भी दें तो एक मेरे बच्चे आती है इसमें E L P S approach, बड़ी इंपॉर्टेंट है।
क्या आ जाती है? ELPS अप्रोच। देख लो तुम अपने आप से समझ लो, अगर तुम मेरी जगह हो और तुम पढ़ने की जगह ऐसे मैसेज करोगे तो कैसे काम चलेगा। बस यही है बेटा थ्योरी मेरी। मैं आज ये कह रहा हूँ कि मेरे को लगता है मैं थ्योरी, तुम क्वेश्चन ही पढ़ो बेटा यूट्यूब पे, तुम्हारे लिए ज्यादा अच्छा है, क्वेश्चन ही पढ़ो तुमने, है ना। चलो मैं फिर भी ये तो आज मैं पढ़ा दूंगा। अब देखिएगा एक आती है ELPS अप्रोच। ई का मतलब होता है एक्सपीरियंस, ई का मतलब क्या होता है? एक्सपीरियंस, बड़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद एल का मतलब होता है लैंग्वेज, पी का मतलब जो होता है वो होता है पिक्चर, और जो एस का मतलब होता है वो होता है सिंबल। चलो भाई बहुत बहुत धन्यवाद आपका इतना कीमती समय अपने देने के लिए, है ना, बहुत बढ़िया। चले चले, बहुत शाबाश शाबाश, आ जाओ आ जाओ। चले, यहां पर अगर आपके सामने नहीं है, अमित भारती ऐसे ही पढ़ाया यार, एक चीज छूट गई थी, बताया था ना मैंने, अगली क्लास में बता दिया था। जैसे यहाँ बच्चों के दौरान बात करते छुटी थी, मैंने अगली क्लास में वीडियो पढ़ जरा दूसरे वाली सोशलाइजेशन की वीडियो मैंने उसी दिन बोल दिया था, ध्यान से पढ़ोगे तो पता भी चलेगा, किताबें काउंटिंग गिनते रहते हो बस, है डन, याद करो। अब देखो ELPS अप्रोच को यहां समझ लीजिएगा। जो ELPS अप्रोच होता है उसमें ई फॉर क्या होता है? एक्सपीरियंस। ई क्या होगा? एक्सपीरियंस। इसका मतलब बच्चा कोई फिजिकल ऑब्जेक्ट देखता है, जैसे मान लीजिएगा उसने क्या देखा, ग्लास मोबाइल देखा, या उसने कोई की देखी, तो किसी की को उसने देखा और की के देखने के बाद उसने उससे एक्सपीरियंस लिया। अब उस, इस एक्सपीरियंस को देख के उसके दिमाग में क्या उठती है, एक भाषा उठती है। तो इसका मतलब जिस एक्सपीरियंस को उसने देखा उसे बताने के लिए उसने क्या यूज किया है, भाषा। उस भाषा को यूज करने के लिए कभी-कभी वो किसकी मदद ले लेता है, पिक्चर। तो इसका मतलब क्या होगा, रिप्रेजेंट करता है किससे, पिक्चर से। अब जो पिक्चर उसके सामने नहीं होती तो उसे सिंबॉलिक फॉर्म मतलब रिटन फॉर्म में बताना शुरू कर देता है। तो अब अगर आपके सामने यहां पर ये वाली बात आती है तो ELPS जो अप्रोच होती है उसमें ई फोर क्या होगा, एक्सपीरियंस, एल फोर क्या होगा, स्पोकन, पी फोर होगा पिक्चर और एस फोर क्या होगा, सिंबल। तो जब आप इन सारी चीजों को देखते हैं तो बस एक बात याद रखना कि ELPS अप्रोच में जो कॉमन वर्ड होता है वो क्या होता है। तो जो कॉमन वर्ड होता है, देखो एक्सपीरियंस यहां भी मिलेगा, एक्सपीरियंस आपको यहां भी मिलेगा, एक्सपीरियंस आपको यहां भी मिलेगा और एक्सपीरियंस आपको यहां। तो ELPS अप्रोच जो है वो एक्सपीरियंस बेस्ड होगी जो आपके सामने आ जाएगी, है ना जी। आ जाओ, डन।
अच्छा लो, तुम्हारे जरा जिंदगी में थोड़ा सा कुछ मजा ले ही आए, तुम ऐसे तो समझोगे नहीं, है ना। ये लो, बताना इस सवाल का जवाब क्या होगा। चलो तुम आ जाओ, सवालों के कीड़ों, बस वो सवाल कर दो नीचे दे दो। नहीं आई थी सच में यार। हम्म चलो इस सवाल का जवाब पोर्टल वाले कोई जवाब नहीं देगा भाई, पोर्टल वाला कोई भी बच्चा इस सवाल का जवाब नहीं देगा, पोर्टल वाला कोई भी इस सवाल का जवाब नहीं देगा, मैं पहले बता रहा हूं, ठीक है। बताओ भाई, बताओ बताओ बेटा सवाल का जवाब। जिनको नहीं पता बस वो है ना में जवाब देना। डी आ रहा है सबसे ज्यादा, बहुत बढ़िया, बहुत सही। D A D D D D D D, एक तरफा जवाब क्या आ रहा है? डी आ रहा है, कोई जरूरत नहीं, बहुत बढ़िया। और जो कह रहे हैं ना पोर्टल पे नहीं, देख मेरे बच्चे पोर्टल के बिना बच्चों के जवाब देख ले। अब तो अमित जरा संतुष्ट हुआ कि नहीं हुआ? अरे पगले, मैंने कहा था बात करोगे तो यार पढ़ने में कुछ ना कुछ तो छूटेगा, अब तुम बात कर रहे हो तो मैं क्या करूं। आ जाओ, लो, हैप्पी। हम्म एक तरफा जिसने भी जवाब, मेरे बच्चे ये है तुम्हारा बस, अगर तुम्हें पढ़ना ही वैसे है, इस सवाल का जवाब ना ए है ना इसका बी है, है ना, ना इसका डी है, इस सवाल का जवाब सी है। इस सवाल का जवाब क्या होगा? सी होगा। अब तुम सी को नहीं समझोगे तो बताओ मैं क्या करूं। लो सवाल पढ़ो, चलो लो सवाल दो जवाब तुम, है ना, ले लो पोर्टल वाले, तुम्हें पता चल जाएगा बेटा तुम कितना पढ़ के आ रहे हो। देख लिया जवाब? मतलब तुम्हें सच में ही फ्री की चीज नहीं चाहिए भाई, आज तुमने ये वादा कर दिया। लो एक सवाल और बता दो, तुम देख लेंगे हम भी यहाँ भी, है ना। ये लो, अभी तो आएगा ना, ये तो तुम बता दोगे। अच्छा ये रहा, एनसीईआरटी ने एक प्रोग्राम बनाया FLN के अंदर, एनसीईआरटी ने FLN के एक अंदर प्रोग्राम बनाया जिसका नाम रखा गया है एसपीएम। कितने लोग हैं जो जानते हैं? लो बेटा तुम सवाल ही कर लो, बताओ बताओ।
सुपर्णा घोष बेटा, I will explain each and single thing ना, but still if you are guys like you are just talking too much, मतलब इस क्लास में आप ये कैसे करते हो, है ना, क्योंकि आपको जय पता नहीं होगा बेटा, यही तो मैं बोल रहा हूँ। नहीं नहीं, चैट नहीं ऑफ करना, उससे सच्चाई पता चलती रहती है। अरे इसका जवाब तो निपुण भारत दे दोगे, तुमसे तो मैं एसपीएम पूछूंगा, ये तो मैं ना समझ में आएगा। आ जाओ बेटा, पढ़ लो, क्यों अपना टाइम खराब कर रहे हो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, चलेगा। तो यहां से जब बेसिक शुरुआत एक बार मैं दोबारा दोबारा बता दूं, आ जाओ यहाँ। तो जब आप इन सारी चीजों को पढ़ोगे तो एक बार फटाफट आ जाना यहाँ, और जो यहाँ पर आपके सामने आ जाता है तो ये एक बार फटाफट आ जाओ, नहीं पता तुम्हें रहने दो, बिना बात अपना टाइम पास मत करो। जिसने तुम्हें जो पढ़ा लिया ना तुम लोगों ने, तुम अपना टाइम खराब कर रहे हो, बस आ जाओ। ये रहा। अब देखो एन जरा इसे बेस समझा दूं, इस बेस के बाद जरा ऐसा, अब कोई ना चैट बंद कर रहा हूं, पढ़ लो पढ़ लो पकड़ लो पकड़ लो। यहाँ देखो हुआ कहानी का शुरुआत क्या हुई, तो शुरुआत कहानी से ये हुई कि हमने ये जाना कि FLN जो है वो 2020 की पॉलिसी में हमने देख लिया। किसमें देख लिया? एनईपी में। तो एनईपी ने बोला कि भैया तुम क्या है बेसिक क्या कर दो बच्चे की लिटरेसी, और बेसिक क्या है न्यूमरेसी क्लियर कर दो। क्या लेना है, ठीक है। तो बेसिक लिटरेसी और न्यूमरेसी को क्लियर करने के लिए इन्होंने कहा कि एक काम करो, एक मदद ले लो, और जो मदद किसकी ले लो, निपुण की ले लो। क्या ले लगा निपुण, ठीक है जी हमारी मदद ले लो। निपुण ने कहा कि जो एज होनी चाहिए वो तीस तीसरी क्लास तक होना चाहिए। एज जो ग्रुप होना चाहिए वो एज ग्रुप जो होगा वो क्या होगा, थ्री टू नाइन ईयर का होना चाहिए। उस थ्री टू नाइन ईयर में एक बात याद रखना कि आप बाल वाटिका के साथ ग्रेड वन, ग्रेड टू, ग्रेड थ्री में से बांटोगे। इसके अलावा आप एक काम और करोगे, इसमें आप बच्चे को थ्री आर सिखाओगे, रीडिंग सिखाओगे, रीड सिखाओगे, आप इसमें राइट सिखाओगे मतलब राइटिंग सिखाओगे, और साथ साथ में आपको मैथ मतलब अर्थमेटिक सिखाओगे। चलो जी, अब इन्होंने कहा कि जो निपुण प्रोग्राम है वो कब आया, तो निपुण प्रोग्राम आया अपना जुलाई पांच को, पांच जुलाई 2021 में प्रोग्राम आया। लेकिन इस बीच में क्या हुआ कि एनसी एनईपी 2020 ने एक काम किया कि भाई ये प्रोग्राम तो ऐसे चलते रहेंगे, लेकिन फिर भी इसकी सफलता के लिए आप एक पॉलिसी बनाओ, और जो पॉलिसी होगी उसको ध्यान में रखेगी FLN को। तो उन्होंने कहा जी कौन सी पॉलिसी बनाए, तो इन्होंने कहा तुम पॉलिसी बनाओ एक जिसका नाम रखो national, N A T I O N national, उसके बाद बुक प्रमोशन पॉलिसी। तो इसका मतलब अगर आपसे कोई ये पूछेगा कि FLN की सक्सेस के लिए जो पॉलिसी बनाई गई वो किसने बनाई, तो वो FLN के अंदर एक पॉलिसी बन, पॉलिसी बनाई गई जिसका नाम हमने क्या रखा, हमने जिसका नाम रखा नेशनल बुक प्रमोशन पॉलिसी। उस नेशनल बुक प्रमोशन पॉलिसी ने अब क्या किया, जरा यहां देखो। तो यहां पर हुआ ये वाली बात कि जरा ध्यान से देखना जिसको आप समझना चाहते हो। यहाँ तो हुआ कि नेशनल बुक प्रमोशन जो पॉलिसी थी उसके अंदर है ना बुक प्रमोशन पॉलिसी में हुआ ये कि एक काम दिया गया एनसीईआरटी को। तो एनसीईआरटी ने इसमें एक काम किया कि एक काम करो भैया, हम तुम्हें छोड़ ही नहीं रहे, हमें फिर तीन वर्ड का एक लेटर चाहिए, और जो तीन वर्ड का एक लेटर था उसका नाम रखा गया एसपीएम। एसपीएम का मतलब हुआ स्कूल प्रिपरेटरी मॉडल। तो जो स्कूल प्रिपरेटरी मॉडल हुआ बड़ा इंपॉर्टेंट बना। क्यों इंपॉर्टेंट बना? क्योंकि यह है लर्निंग बाय प्ले। यही क्या कहलाता है? लर्निंग बाय प्ले। तो आपने कहा कि अब तक आप बच्चे को लर्निंग बाय डूइंग करा रहे थे, लेकिन आप लर्निंग बाय प्ले कराओ, और जो लर्निंग बाय प्ले होगा वो कोर्स रखा जाएगा, और जो कोर्स रखा जाएगा वो कोर्स होगा आपका कितने महीने का? तीन महीने का। अगर इसमें तीन महीने वाली बात है तो ये करो, वरना ये कोर्स रहेगा बारह हफ्ते का, जिसको क्या बोला गया? ट्वेल्व वीक। तो अगर तुमसे कोई ये पूछेगा कि एसपीएम जो मॉड्यूल है वो तैयार किसने किया, तो एनसीईआरटी ने तैयार किया। वो नेशनल बुक प्रमोशन पॉलिसी के अंदर, नेशनल बुक प्रमोशन पॉलिसी बेटा है ना, नेशनल बुक प्रमोशन पॉलिसी उसके अंदर आया। उन्होंने उसमें क्या किया? एसपीएम। इसका मतलब जो आप ये कर रहे हैं, तो चाहे ग्रेड वन हो, चाहे ग्रेड टू हो, चाहे ग्रेड टू थ्री, इन सब में तीन महीने का एक कोर्स ऐसा चलाओगे जिसमें बच्चा किताबों से नहीं, जिसमें बच्चा खेलकूद से पढ़ेगा। आ गया समझ में, हाँ या ना? तो इसका मतलब आपसे कोई पूछेगा ये वाली बात कि ये जो एसपीएम जो मॉड्यूल है, जो एसपीएम तैयार हुआ है, इसका मतलब क्या होगा? तो याद रखना मेरे बच्चे, ये एक क्या है, प्री ऐसा तैयार है जिसमें बच्चा क्या करेगा, खेलकूद में। तो अगर कोई पूछेगा महीने कितने हैं तो तीन याद रखना, और अगर पूछेगा कि इसके साथ भैया वो हफ्ते कितने हैं तो याद रखना बारह हफ्ते। आ गया। तो अब इसके बाद अगर आपके सामने आता है, ये सारी चीजें मैंने आपको ई नोट्स में भी अवेलेबल कराई थी, लेकिन कुछ लोगों को लगा कि भैया तीन पेज में क्या पढ़ा, और तीन पेज में जन्नत है, है ना। इसीलिए हमने अड़तालीस घंटों के बाद अपने ई नोट्स की सेल क्या कर दी, बंद कर दी। क्योंकि भैया किसी को क्या करते हैं, एक होता है ना, तुमने कभी देखा, खोदते टाइम देखा एक इंसान को खोद रहा था, उसे बस बहुत देर होगी मेहनत करते करते कहानी आती थी, उसे कुछ नहीं मिला, छोड़ के चला गया। एक इंसान खोदता रहा तो पता चला उसके नीचे हीरे इतने थे। तो आप जितना ज्यादा मेहनत करेंगे उतनी ज्यादा सक्सेस पाएंगे। क्लियर है भाई? तो अब आपके सामने आ जाता है यहाँ, ठीक है। तो अब इसके मतलब यहां पर आपके सामने ये, और मेरे बच्चे ये कहते हैं कि एक चीज और बताई, इसमें आप ना एक पीटीआर रेशियो रखेंगे, पीपल टीचर रेशियो। क्या होगा बेटा? पीपल, इसे आप पीपल पढ़ते हैं, टीचर रेशियो। तो अगर तुमसे कोई पूछेगा कि इसमें अनुपात क्या होगा, तो अगर कोई तुमसे पूछेगा कि जो शिष्य शिक्षक अनुपात होगा, शिष्य शिक्षक जो अनुपात होगा वो याद रखना, शिष्य शिक्षक अनुपात हमेशा आरटी वाला वही रहेगा, क्योंकि वन टू थ्री। अब एक बच्चा ये पूछ सकता है मुझसे कि सर बताओ ये प्राइमरी पे तो ये रहेगा, अपर प्राइमरी क्या? कोई जानना चाहता है अपर प्राइमरी पे क्या होगा, बताना जरा। कोई बच्चा ऐसा है जो मुझसे जानना चाहता है कि अपर प्राइमरी में क्या होगा, यस और नो? जी बताओ। नहीं बेटा तुम बात करो, तुम बात ही करो, तुम जिंदगी में ऐसे ही बात करो, बताओ जरा।
डन। हाँ, कोई जानना चाहता है यस और नो? बस यस और नो में बता दो, जानना चाहते हो यस और नो? आ, सबसे पहले सौरभ उपाध्याय ने बोला यस, वन इज टू थर्टी आ गया। सोनिया ठाकुर गलत बेटा, one is to thirty five नहीं, वन इज टू थर्टी है पहले तो। One is to forty, one is to thirty five, yes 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 yes, बहुत बढ़िया, शाबाश। जितने भी हमें देख रहे हैं ना बच्चे, दो तीन हजार जो भी तुम्हारा है, है ये है तुम्हारी पढ़ाई का। भगवान कसम इंटरव्यू में फेल हो जाओगे, कोई पास नहीं करवा सकता तुम्हें, गुस्सा नहीं है। अरे गधो नालायक हो, जब एज ही बता दी तुम्हें तीन से नौ अप टू थ्री क्लास तक जाएगा, तो जब प्राइमरी पे खत्म हो जाएगा तो अपर प्राइमरी का कौन सवाल पूछेगा, है ना? वो तुमसे पूछेगा अपर प्राइमरी। देखो ये तुम्हारा ध्यान है। अरे जब प्रोग्राम ही अप टू कौन सी क्लास तक का है, थर्ड क्लास तक का। FLN प्रोग्राम किसनी क्लास तक का है, थर्ड क्लास तक का। ये देखो तुम कहते हो गुस्सा ना करो तुम पे, थर्ड क्लास तक का प्रोग्राम है, कैसे पूछ लेगा इसमें? और तुमसे पूछ लेगा तुम बता भी दोगे जैसे तुमने मेरे को बता दिया। तुम्हारी ऐसी हालत है और कह रहे सर जी हमें नौकरी पास करनी है, बताओ। मतलब ये देखो तुम्हारे हालात क्या हैं। अरे भैया जब योजना ही FLN तीन साल तक प्रोग्राम है, हाँ सर जी बताओ, एक दो तो ऐसे आगे क्यों? क्योंकि दूसरे भाई साहब एक ऐसे हैं जिन्होंने पढ़ा रखा होगा। अरे नहीं चलेगा भैया one is to thirty five कैसे चलेगा, गधे एक नंबर के। आगे समझ में, जिंदगी भर याद रखो कि क्या सवाल चल रहा है क्या नहीं, उसे पूछना भी आता हो तुम लोगों से। एक नंबर पता नहीं सारे मेरे हिस्से पड़े थे कि सारे के सारे आगे आगे समझ में हम। और एक बात याद रखना, इसमें यह भी कहता है, एक बात याद रखना, ये इसलिए कराया जाता है तीन साल, थ्री टू नाइन ईयर का कॉन्सेप्ट इसलिए है क्योंकि बच्चे का जो दिमाग है, बच्चे का जो भगवान ने दिमाग दिया है, क्यूमुलेटिव ब्रेन, ब्रेन जो है, जो क्यूमुलेटिव ब्रेन होता है, इसका मतलब बच्चे का ब्रेन भैया इन सालों के दौरान 85% तक क्या हो जाता है, डेवलप हो जाता है। तो इसका मतलब इस टाइम बच्चे को चीजें ज्यादा अच्छे से समझ में आती है, है ना? हाँ, जब गधा कहते हो अच्छे लगते हो, हाँ सारे बोलो मैं गधा हूं, मैं गधी भी बोल सकता है, कोई बात नहीं, है ना? सर जी मैंने अपर प्राइमरी पे one is to thirty five, बेटा जहां से पढ़ के आई वहां से गलत पढ़ ली है। क्लियर आ गया? अब देखो सवाल को, अब एक बार रट्टा मारेंगे ध्यान से, यह रट्टा नहीं मारना, समझ गए तो। FLN की शुरुआत हुई थी फाउंडेशन लिटरेसी एंड न्यूमरेसी में, जो शुरुआत किया गया था एनईपी 2020 द्वारा। एनईपी 2020 के इस कॉन्सेप्ट को तैयार करते टाइम आपने एक रिपोर्ट सबमिट की थी ईएसी। ईएसी जो था इकोनॉमिक काउंसिल ऑफ क्या था, economic advisory council to the prime minister था, जिन्होंने अपनी रिपोर्ट 16 दिसंबर 2021 को प्रस्तुत की थी। इस रिपोर्ट को तैयार करने वाले जो साहब थे उनका नाम था, उन एक बोर्ड था जिसको हमने इंस्टीट्यूट फॉर कॉम्पिटिटिवनेस बोला। इंस्टीट्यूट ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस ने जब अपनी रिपोर्ट तैयार की उसमें यह बोला कि बच्चे के फाउंडेशनल और लिटरेसी को आपको क्लियर करना है। इसके लिए आपने उसे दो हिस्सों में बांटा, foundation literacy, foundation numeracy. Literacy में आप बात करते हैं लैंग्वेज, जहां आप दो चीजों की बात करते हैं, दो चीजों में आपको जो पता चलता है एक है रीडिंग और राइटिंग। दूसरी तरफ आप जाते हैं यहाँ पर जहां न्यूमरेसी, न्यूमरेसी में आप बच्चे के करते हैं नंबर क्लियर, उसका मतलब अंक ज्ञान देते हैं। इस अंक ज्ञान को बताते हुए आप तीन आर पर काम करते हैं। पूरी थ्योरी के अंदर तीन बड़ा काम का होगा। तीन आर का मतलब होगा थ्री आर, जो थ्री आर आपसे कहता है रीडिंग, राइटिंग, अर्थमेटिक। तीन का है तीसरी क्लास तक के बच्चे के लिए जाएगा, साथ साथ में उम्र जो होगी तीन से लेकर नौ जाएगी। इस चीज को सक्सेस करने के लिए अचानक गवर्नमेंट के दिमाग में एक आती है योजना, जिसमें वो कहता है कि आप दीजिएगा भारत को निपुण। निपुण जिसने कहा कि बढ़ते हुए भारत का जो सपना होगा उसमें गणना और जो बच्चा क्या भाषा सीख पाए, इस काम को पूर्ति करने के लिए एचआरडी मिनिस्ट्री जो कन्वर्ट हो गई थी ministry of education, ministry of education जिसके आज फिलहाल है धर्मेंद्र प्रधान, उस टाइम अगर थे निशांक साहब, तो उन्होंने कहा हाँ इसकी मदद के लिए आप आगे बढ़िए। ये प्रोग्राम लॉन्च हुआ पांच जुलाई दो हज़ार इक्कीस को। पांच जुलाई दो हज़ार इक्कीस को जब ये लॉन्च हुआ, इसके तीन लक्ष्य रखे गए, जिसमें आपने बाल वाटिका grade one, grade two, grade three. बाल वाटिका में जब हमने बेसिक ज्ञान के बच्चों पहचानेगा, ग्रेड वन में पहले वो एक चार से पांच शब्द रखेगा, ग्रेड टू में अगर वो जाएगा तो चालीस से साठ वर्ड रखेगा, उसके बाद अगर वो आगे जाएगा तो लगभग साठ वर्ड पर मिनट उसे पता होना चाहिए। दूसरी तरफ न्यूमरेसी के न्यूमरेसी के बारे में याद करेंगे तो सबसे पहले बच्चा एक से दस नंबर को पहचानेगा, ग्रेड वन में जाके दो डिजिट, ग्रेड टू में जाके तीन डिजिट, ग्रेड फोर में जाके फोर डिजिट। इस सारी चीज को करने के दौरान जब वो आगे बढ़ता है तो जैसे ही निपुण का कार्य खत्म होता है, निपुण को कॉन्सेप्ट को खत्म करते एफ जो हमारी N C N E P twenty twenty है वो कहती है कि यहां आपने जो दिया वो तो अच्छा, हम बेसिक्स क्लियर करेंगे, क्योंकि बच्चे का क्यूमुलेटिव जो ब्रेन होता है वो पचासी परसेंट डेवलप हो जाता है। इसलिए अब आप एक प्रोग्राम, एक पॉलिसी बनाएंगे जो FLN को और ज्यादा अच्छे से तैयार कराएगा। FLN की तैयारी कराने के लिए उसने बोला कि हम एक नेशनल बुक प्रमोशन पॉलिसी बना रहे हैं जो इस पर ध्यान रखेगी। इस पॉलिसी के अंदर एनसीईआरटी बच्चे के लिए एक प्रोग्राम तैयार करेगी, जिस प्रोग्राम का नाम होगा एसपीएम, स्कूल प्रिपरेटरी मॉड्यूल। उस स्कूल प्रिपरेटरी मॉड्यूल को पढ़ाते टाइम आपको यह ध्यान रखना होगा कि आप इसमें एक कोर्स बनाएंगे जो तीन महीने का कोर्स होगा, जिसे बारह हफ्तों तक चलाना है, जिसमें आप रखेंगे कि रेशियो पीपल टीचर रेशियो जो वन इज टू थर्टी होगा। इसमें आप बच्चे को लर्निंग बाय बुक्स नहीं होगा, लर्निंग बाय प्ले होगा। जब ये आप कॉन्सेप्ट आगे बढ़ा देंगे तो इस कॉन्सेप्ट को बढ़ाने के बाद आपका ये सक्सेस हो जाएगा प्रोग्राम और बच्चा अपना बेसिक्स क्लियर कर लेगा। निपुण भारत जो कहता है इस टारगेट को पाने के लिए हम आपको एक टाइम देते हैं और जो टाइम है दो हजार छब्बीस दो हजार सत्ताईस। Thank you. आ गया समझ में? डन। और इस बीच में एक अप्रोच आई है जिसका नाम था ईएलपीएस। ईएलपीएस का मतलब एक्सपीरियंस, लैंग्वेज, पिक्चर और सिंबॉलिक, जहां पर एक्सपीरियंस देते हैं आप ऑब्जेक्टिव से, और कोई आ, आप ऑब्जेक्ट देखते हैं, कंक्रीट ऑब्जेक्ट, उस कंक्रीट ऑब्जेक्ट को देखेंगे, उससे एक्सपीरियंस लेंगे, भाषा में कन्वर्ट करेंगे, कभी कभी पिक्चर से रिप्रेजेंट होगा और अंत में आप उसे शब्दों के साथ सिंबॉलिक रूप में दे देंगे। आ गया भाई समझ में? आगे बढ़े। सर रेडियो से भी फास्ट था वीडियो। अरे पगले तो मैंने सुना है, बाकी तुम पढ़े लेना अपना। ये तो भाई एक लास्ट में तुम्हें समझाने का एक तरीका होता है, और कभी भी जिंदगी में रट्टा मारो तो यार ऐसा मारो ना लाइफ टाइम याद रहे, है ना।
अब देखिएगा, है? अब एक बच्चे ने जब पूरा पढ़ लिया, अब पूरे जिसने जो लास्ट में आया होगा वो क्या होगा, सर लेक्चरर्स दे रहे हैं या पढ़ा रहे हैं। अदिति कश्यप बेटा पूरी क्लास को ये मेरा ना कॉन्सेप्ट होता है, पूरा पढ़ने के बाद उसे दिमाग में डालना, आप नहीं डाल पाओगे तो मैं क्या कर सकता हूँ, ठीक है। चलो भाई इससे रिलेटेड फटाफट कुछ क्वेश्चंस हैं, उनके जवाब दे दो, जवाब आ जाएंगे तो तुम्हें पता चल जाएगा। बाकी ये रहा दिसंबर 2021 में भाई कौन सी रिपोर्ट आई थी जरा देना, पर तुम लोगों ने सच में FLN का मजा खराब करा दिया। चलो बताओ जरा जी, पूरी वीडियो देख लेना, मैंने आखिरी में उसे कंक्लूड कर दिया है, चलेगा। हाँ शॉर्ट समरी आखिरी में दे दी। तो आपके सामने आता है इन दिसंबर 2021 में जो होगा, बताइएगा दिसंबर 2020 में। तो ये क्वेश्चन कैसे पूछता है बेटा देख लेना, है ना, भूल जाओगे तो बेटा फिर नौकरी कैसे पाओगे, वो तुम्हारी मर्जी है। तो हमने कहा था economic advisory council to the क्या होगा, प्राइम मिनिस्टर। कहते हैं which of the following represent national initiative taken by the ministry of education. तो मिनिस्ट्री भाई नेशनल इनिशिएटिव जो आया था वो क्या था, फाउंडेशन लिटरेसी पे, उसका नाम क्या था, निपुण। ये आप लोगों को सबको पता ही चल गया, क्या नाम था उसका भाई, निपुण था। तो निपुण जो हो गया वो क्या हो गया, क्लियर एकदम। आगे देख लेंगे फिर नया दो के बाद नंबर तीन क्या है, आपको करेक्ट आंसर बताना है निपुण भारत के रिगार्डिंग जो आया था जुलाई 2021 में। बताओ नंबर तीन का जवाब दे दीजिएगा, नंबर तीन का जवाब, ठीक है ठीक है अमित मैं देख लेता हूं बेटा। तो यहाँ सवाल का नंबर तीन का जवाब, तीन का जो जवाब होगा उसे आपने कैसे चुना है, तो तीन के जो जवाब होगा बेटा सीधी सी बात है, इसमें दिख ही रहा है निपुण भारत, और जो यहाँ दिख रहा है निपुण भारत जो निपुण स्टैंड करता है वो national initiative for proficiency in reading with क्या होगा, अंडरस्टैंडिंग एंड न्यूमरेसी पर आधारित होगा। और यहाँ नंबर क्या होगा, चार, चार के मैंने बता दिया कि जो पॉलिसी होगी वो आपके सामने आ गया। अमित मैं देख के बता दूं बेटा, ठीक है। चलो नंबर जो आपके चार है तो चार का जो जवाब होगा वो आपके सामने क्या आ जाएगा, नेशनल बुक प्रमोशन पॉलिसी, जो मैंने समझा दिया। उसके बाद आता है कि भाई FLN में जो पीपल टीचर रेशो है वो क्या है, तो FLN में जो पीपल टीचर रेशो है वो बताओ। ऑनलाइन वालों का तो एकदम रिवीजन हो गया होगा, बढ़िया धमाकेदार, है ना। चलो तो यहाँ पर जो सवाल का जवाब हमने क्या है, पांच, पांच नंबर का जो जवाब होगा वो क्या होगा भाई, तो पांच का जवाब आपने चार का बिल्कुल सही दे दिया, पांच का जवाब दे दो, पांच का क्या होगा, तो पांच का जो जवाब है, पांच का जवाब सीधी सी बात है कितना होगा, thirty is to one. According to FLN what percentage जो क्यूमुलेटिव ब्रेन डेवलप हो जाता है छह सालों तक, तो छह सालों तक बच्चों का कितना परसेंट जो ब्रेन है वो डेवलप हो जाता है बताओ, 90 होगा, 100 होगा, 85 होगा, 70 होगा।
डन। नंबर सिक्स का जवाब दे दीजिएगा। नंबर सिक्स का जवाब क्या होगा? क्या होगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का जवाब? और जो सिक्स का जवाब आप दे रहे हैं बेटा, अभी बताया था मैंने, कितना होगा? 85%। नंबर सात कहता है कि भाई देखिएगा, what is the best process in pedagogical process in early literacy. Early literacy में पढ़ाने का बढ़िया तरीका क्या होगा? टीचिंग मेथड नहीं होगा, नन ऑफ दीज नहीं होगा, लर्निंग नहीं होगा। अभी बता के लाया मैं क्या होगा? प्लेवे मेथड। और उस प्लेवे मेथड को एनसीईआरटी ने जो एक प्रोग्राम बनाया उसका नाम क्या दिया है? उसका जो नाम दिया उसका नाम क्या दिया हमें पता है, उसका नाम है एसपीएम, ठीक है, स्कूल प्रिपरेटरी मॉडल। और ये रहा हमारा आज का आखिरी सवाल, ऑब्जेक्टिव ऑफ निपुण भारत आपको बताना है कि कब तक आपको प्राप्त कर देना है। ऑब्जेक्टिव जो निपुण भारत का है वो कितनी क्लास तक काम करेगा और कब तक प्राप्त करना है, दोनों जवाब दीजिएगा। आज की क्लास हम यहीं खत्म करते हैं और बहुत बहुत धन्यवाद आपके खराब कमेंट के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपके टाइम पास करने के लिए, और बहुत बहुत धन्यवाद आपका इसी तरह नौकरी से दूर जाने के लिए, क्योंकि ये पास तो हो नहीं तुम, ठीक है। चलो हाँ जी, तो लर्निंग बाय प्ले वाला तो आज के लिए इतना ही। क्लास पसंद आए तो लाइक कर देना, नहीं तो डिसलाइक मार देना, बिल्कुल बढ़िया। आज के लिए इतना ही। और आप लोगों की सजा ये है कि आपको इसकी पीपीटी नहीं मिलेगी, है ना, ये आप लोगों की सजा है आज की। जितनी सजा करते रहोगे, ईवीएस जो नोट्स हैं, ई नोट्स वाले वो देता रहूंगा, जैसे भी दूंगा, ये पीपीटी नहीं दूंगा मैं, ठीक है। अब खुश रहो तुम, बाय टाटा। चलो ध्यान रखो, पढ़ना, गलती सुधार लो। अगले दो क्लास के दौरान अगर तुम्हारी चैट बंद हो गई, ये फालतू के मैसेज बंद हो गए, तो पीपीटी दे दूंगा, ये तुम्हारी सजा है आज की, है ना। जैसे तुम अगर बात करोगे तो याद रखना, बात करोगे पीपीटी नहीं मिलेगी, पढ़ोगे तो पीपीटी मिलेगी। डन, बाय बाय। और क्वेश्चन नहीं करवाता, और करवा देता पर वो कराऊंगा नहीं मैं। हाँ तुम सुधर जाओ, मैं सुधर जाऊंगा, ठीक है। चलो बाय बाय।